न 77 April his student class assessor में आप कहा आरदेख स्वागत है आज हम करने वाले हैं महम्मद आली जिन्हा के बारे में महम्मद अली जिन्हा और सबसे पहले मैं यह जानना कों Graham अगर मैं किसी इंडियन से किसां पूछ कुछ की फूज महम्मध गली गजैनक Fox का अंसर रहोगा महमध अली जिनवा किस्तान के गाइद ecosystem ऑगाद्य Mix क्या होता है जैसे इंडिया में फादर लगी नेशन है महाथम गांदी एविशे ही father of the nation पाकिस्तान में कोई दूसरी मुहमध अलि descola was responsible for partition of India okay so do you mean कि मुहम्मद अली जिना जो था वो partition of India कराने के लिए एक लीडर बना मुहम्मद अली जिना एक गुजराती था जिसके कि वंशच जो थे वो हिंदू थे और काथिया वाडी था उसके बाद चलिए छोड़िए उसकी history में नहीं जाते लेकिन जो अभी subject है उसी के उपर रहते हैं मुहम्मद अली जिना वोज अलीडर who fought for the freedom of India पहले इंडिया और पाकिस्तान नहीं की था सेंटरालिक से पहले और सबसे पहले वो freedom fighter था ये बाद में हुआ कि उसने सोचा उसी ने नहीं सोचा कई हिंदू ने था उन्हें भी ये सोचा अब बात आ गई कि उसकी portrait वहां लगाई जाए या ना लगाई जाए उसकी portrait अलीगर्ड मुसलिम उनिवर्सिटी में 1938 से लगी हुई है जब देश के अजाद उने से भी नौ साल पहले की लगी हुई है 1938 में उसको honorary membership of student union of अलीगर्ड मुसलिम उनिवर्सिटी मिली lifetime अब साब अगर उनने 1938 से लगाई हुई है तो आज ऐसा क्या बवाल हो गया कि आज उसकी फोटो हटाओ अलीगर्ड मुसलिम उनिवर्सिटी ने ऐसा उसमें क्या इससी दिक्कत कर दी अगर फोटो लगी हुई अगर फोटो हटा नहीं हटा दीजिए कोई बात नहीं हटाईए लेकिन क्या आप ये नहीं जानते कि ये फोटो और कहा कहा लगी हुई है आपके लोकसावा में भी ये फोटो लगी हुई है हटाओ न लोकसावा में अब तो भाई जो विरोध कर रहा है अलीगर्ड मुसलिम उनिवर्सिटी में इसकी फोटो का उन्हीं की सरकार है उनको चाहिए कि वो हटाएं हटाते क्यों नहीं लगाए जोर दम दिखाएं अपना नहीं दिखा पाएंगे ये सिर्फ राजनिति है और कुछ नहीं है अलिगर्ड मुसलिम उनिवर्सिटी is an educational institution of excellence उसका मुकाम है अलिगर्ड मुसलिम उनिवर्सिटी का और बहुत ही अच्छा काम हुआ है वहाँ पर education के उपर सरसायत जो थे जिन्होंने ये अलिगड मुसलिमी निवर्सिटी का जिसने सोचा था जिसने बनाया था जिसने पैसा लगाया था सब कुछ लगाया था उसने खूब सपने देखे थे और उन पे काफी काम हुआ है और अच्छा काम हो रहा है लेकिन सिर्फ कुछ चंद लोगों के कारण वो बदनाम नहीं की जा सकती है चंद लोग जिनके की political गेंज है political गेंज के लिए सिर्फ एक यह हुआ किस बात पर वो भी बता दूं इसकी जड़ में क्या है कि एक गौतम साहब है जो की MP है जो की local अलिगड के MP है उन्होंने चिठी लिखी है अलिगड मुसलिव इनिवरस्टी को कि क्यों नहीं क्यों इसकी photo वहां लगाई हुई है तो भाया MP साहब गो टू पार्लिमेंट गो टू लोग सवा और वहां से हटाई है आप तो जाते हैं आप तो representative of people है अलिगड के तो आप वहां से हटवाई है न कोई रोक रहा है क्या आपको आपको मेरा वीडियो कैसा लगा जुरूब बताएं लाइक करें अगर अच्छा न लगए तो डिस्लाइक करें लेकिन जूरूब बताएं कि क्यों डूसलाइक किया और लोगों के साथ YESR करें而 subscribe करना आप बिल्कु Thank you very much.